हेलो फ्रेंड्स, मैं पूनम चौहान, मेरे YouTube channel Poonam Chauhan recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पोहा और बेसन से बहुत ही क्रिस्पी करारा नाश्ता है, जिसे आप बरसात के समय में खा सकते हैं चाय के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इस नाश्ते की खास बात यह है कि इसमें तीन तरीके का टेस्ट आपको आएगा, मट्ठी का, कचौड़ी का और पकौड़े का। इन तीनों का टेस्ट आपको एक ही नाश्ते में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं टेस्टी नाश्ता बनाना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल कलर से लिखी सब्सक्राइब पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और मेरी ऐसी सभी डिलीशियस रेसिपी को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पोहा और बेसन का नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पोहा, जिसे हम चिड़वा भी कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये करीब एक कटोरी भर के पोहा लिया है और इसको हम एक बॉल में ले लेंगे इस तरीके से। और सबसे पहले हमें पोहे को धोना है। तो यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके का ये थोड़ा जो बड़े साइज़ का पोहा होता है, ये मैंने वो वाला लिया है। तो अब हम इसको धो लेंगे। तो धोने के लिए हम करीब एक गिलास पानी डालेंगे और इसको अच्छे से धो लेंगे। जो भी इसमें गंदा होता है, जो भी इसमें स्टार्च होता है, वो निकल जाता है इस तरीके से। और जो इसका गंदा पानी है वो हम इसको निकाल लेंगे एक बॉल में। इसी तरीके से हम दो से तीन बार धोएँगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से पोहे को धो लिया है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, करीब टू टेबल स्पून के करीब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे क्योंकि जो पोहा है वो बहुत जल्दी भीग जाता है और सॉफ्ट हो जाता है। तो बस टू टेबल स्पून हम पानी डालेंगे और अब हम इसको रेस्ट पे रखेंगे करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए, जिससे कि पोहा अच्छे से फूल जाएगा। करीब बीस मिनट हो चुके हैं और जो पोहा है वो देखिए बिल्कुल अच्छे से फूल चुका है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। और बिल्कुल भी अब इसमें पानी नहीं है क्योंकि हमने जो टे, टू टेबल स्पून हमने पानी डाला तो वो पूरा एब्जॉर्ब कर लिया है पोहे ने। तो अब हम इनको अच्छे से मसलते हुए इसका डो तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से, क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा नहीं है तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। इस तरीके से काफ़ी आराम से ये डो की तरह हम बना लेंगे। देखिए इस तरीके से मसलते हुए। तो यहाँ हमने इसको अच्छे से मसल लिया है, चिकना कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने जितना ही पोहा लिया था उतना ही मैं बेसन ले रही हूँ। एक कप भर के बेसन है और जितना पोहा लेंगे उतना ही बेसन लगेगा। अब साथ ही इसमें हम डालेंगे हरा धनिया आधा कटोरी भर के बारीक कटा हुआ। और यहाँ पे मैंने आधा कटोरी ही क्रश किया हुआ मटर लिया है। ये कच्ची मटर है लेकिन मैंने इसको क्रश किया। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हमारे नाश्ते में। आप चाहें तो मटर को हाफ़ बॉईल करके भी ले सकते हैं। एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, आप चाहें तो यहाँ पे अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। अब साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, इसको हल्का सा क्रश करके डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे नींबू का रस ले सकते हैं एक वन टीस्पून। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून नमक लिया है। और साथ ही हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून भर के चिली फ्लेक्स लिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। बरसात में तो बहुत ही अच्छा लगता है जब बारिश होती है और गर्मा गर्म ये मिल जाए खाने को तो बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर। इससे काफ़ी अच्छा कलर आता है हमारे नाश्ते में। तो सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना क्योंकि जो पोहा है उसमें काफ़ी नमी होती है। तो इस तरीके से हम इसको मसलते हुए चिकना करेंगे और ये अपने आप ही एक डो की फॉर्म में आ जाएगा। हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने अच्छे से इसको चिकना कर लिया है और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल डो की फॉर्म में आ चुका है। अब हम हाथ में हल्का सा ऑयल लेकर के ये जो हमारा डो है इसको चिकना करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा स्टिकी हो गया है, हाथ में चिपक रहा है। और आप देख सकते हैं हमने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है और ये बिल्कुल अच्छे से बाइंड हो गया है, एक डो बन गया है। तो ये हमारा नाश्ता बनाने के लिए डो बन करके तैयार है पोहा और बेसन का। तो अब हम इससे नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। अब हम इस डो में से इसके दो पार्ट करेंगे इस तरीके से देखिए। और अब हम इसको इस तरीके से हाथों से थोड़ा इस तरीके से शेप देंगे, थोड़ा सा इसको लंबा शेप देंगे क्योंकि अभी हमें इसके पीसेस कट करने हैं। तो इस तरीके से करने से बराबर बराबर पीसेस निकल जाते हैं। तो इस तरीके से मैं थोड़ा सा पोर्शन ले लेती हूँ हाथ में और इस तरीके से रोल करते हुए इसको हथेली से इस तरीके से फ्लैट करेंगे। और मैं इसको एक मट्ठी की शेप में रख रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे इसको आ, कटलेट की शेप में भी रख सकते हैं। तो ये जो किनारे हैं इसको इस तरीके से स्मूथ कर लेंगे, बिल्कुल किनारों में क्रैक नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए, इस तरीके से हम बना करके तैयार कर लिया है मैंने। तो इसी तरीके से मैं एक और आपको बना करके दिखाती हूँ। तो इस तरीके से थोड़ा सा सेम जितना हमने लिया है उतना ही हम पोर्शन लेंगे, सभी को बराबर रखेंगे। और इस तरीके से हथेली से प्रेस करते हुए हम इसको एक मट्ठी की शेप में इस तरीके से फ्लैट करेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए, थोड़ा पतला ही होना चाहिए। और ये जो किनारे हैं इनको भी हम अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। तो ये देखिए, आप चाहे तो हाथ में हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं अगर आपको स्टिकी लग रहा है, हाथों में चिपक रहा है तो। इस तरीके से ये देखिए, मैंने यहाँ पे दूसरा वाला भी बना करके तैयार कर लिया है। इसी तरीके से मैं बाकी सभी को तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने आप देख सकते हैं सभी को बना करके तैयार कर लिया है। तो देखिए ये कितने सुंदर लग रहे हैं। आप चाहे तो इनको एक दो दिन पहले ही बना करके और एक एयर टाइट डिब्बे में ढक्कन लगा करके इसे फ्रीजर में रख करके इंजॉय कर सकते हैं। दो दिन तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते। और जब भी आपको बनाना हो आप फ्रीजर से निकालिए और इन्हें फ्राई कीजिए, ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बने रहते हैं। तो चलिए अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में पहले पहले से ही ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए। ये रिफाइंड ऑयल है और ऑयल को हमें मीडियम हाई गर्म में रखना है। तो एक एक करके जो हमने मठरी बनाई है उसको हम डालते जाएंगे और मीडियम फ्लेम में हम इसको एक से दो मिनट के लिए एक साइड से हम अच्छे से फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इन्हें पलटेंगे।
तो करीब दो मिनट हो चुका है तो अब हम इन्हें पलट लेते हैं ताकि दूसरी तरफ़ से भी ये अच्छा गोल्डन कलर होने तक फ्राई हो सके। तो इस तरीके से हमने इन्हें पलट लिया है तो अब हम इन्हें दो से तीन मिनट के लिए दूसरी तरफ़ से भी फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो करीब चार मिनट हो चुके हैं और ये हमारी मट्ठी है, ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से एक छन्नी से हम इसको इस तरीके से निकालेंगे और जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है इस तरीके से रखेंगे थोड़ी देर। और ये देखिए इस तरीके से जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा वापस कढ़ाई में। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो अब हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी सभी को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सभी नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है और पोहे और बेसन का बहुत ही क्रिस्पी, टेस्टी, चटपटा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। और आप इस नाश्ते को बरसात में गर्मा गर्म बना करके खा सकते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है। आवाज़ सुन सकते हैं आप, देखिए। ये बहुत ही क्रिस्पी बना है फ्रेंड्स, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स और जो हमने इसमें हरी मटर डाली है उसका स्वाद तो काफ़ी अच्छा आ रहा है इसमें। और आप इसे हरे धनिया की पुदीने की चटनी के साथ खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आप चाहें तो यहाँ पे इसे टमाटो सॉस के भी साथ खा सकते हैं। तो ये हमारा बरसात में खाने के लिए चटपटा क्रिस्पी नाश्ता बन करके तैयार है। आप भी बनाइए, अपनी फैमिली को बना करके खिलाइए। जब भी बरसात हो तो इस तरीके से आप पोहा और बेसन का नाश्ता बना करके सबको खिलाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिए। साथ ही मेरी रेसिपी को अपने सभी फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी अपलोड करूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आता रहे। तो फ्रेंड्स, मैं जल्द ही मिलूँगी एक और नई रेसिपी के साथ।